आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं Sharad Baghlea. पहले मुख्य समाचार। राज्यपाल लालजी टंडन ने मुख्यमंत्री कमलनाथ को कल विधानसभा में बहुमत साबित करने को कहा। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस आज कोरोना वायरस के संक्रमण को देखते हुए कई जगह कार्यक्रम स्थगित। राज्य के चार हजार से अधिक गांवों में पंद्रह समूह जल नल योजनाओं से पहुंचेगा पेयजल। और हमारी विशेष श्रृंखला अच्छी खबर में आज सुनिए हरदा जिले में लड़कियों के लिए चलाए जा रहे प्रोजेक्ट कवच पर खास रिपोर्ट। अब समाचार विस्तार से। राज्यपाल लालजी टंडन ने Congress सरकार को विधानसभा के बजट सत्र के पहले ही दिन बहुमत साबित करने के निर्देश दिए हैं। कल देर रात मुख्यमंत्री कमलनाथ को लिखे एक पत्र में राज्यपाल के अभिभाषण के तुरंत बाद विश्वास मत हासिल करने को कहा। इस पत्र में यह भी कहा गया है कि जब तक बहुमत साबित करने की कार्रवाई पूरी नहीं होती है, तब तक न तो सदन स्थगित किया जाएगा और न ही निलंबित किया जाएगा। राज्यपाल ने पूरी कार्रवाई की वीडियोग्राफी भी कराए जाने के निर्देश दिए हैं। इससे पहले कल शाम भाजपा के एक प्रतिनिधिमंडल ने राज्यपाल से मुलाकात कर विधानसभा में बहुमत परीक्षण कराए जाने की मांग की थी। वहीं एक अन्य घटनाक्रम में विधानसभा अध्यक्ष एनपी प्रजापति ने Congress के बागी छह विधायकों गोविंद सिंह राजपूत, तुलसीराम सिलावट, डॉक्टर प्रभुराम चौधरी, इमरती देवी, प्रद्युमन सिंह तोमर और महेंद्र सिंह सिसोदिया का त्यागपत्र स्वीकार कर लिया। वहीं Congress ने अपने विधायकों के लिए तीन लाइन का व्हिप जारी किया है, जिसमें उनसे विधानसभा में उपस्थित रहने को कहा गया है। गौरतलब है कि विधानसभा में Congress सरकार के छह मंत्रियों समेत 22 विधायकों ने 10 मार्च को विधानसभा की सदस्यता से त्यागपत्र दे दिया था। इन विधायकों ने ज्योतिरादित्य सिंधिया के Congress से त्यागपत्र देने के बाद अपने त्यागपत्र भेजे थे। श्री सिंधिया बाद में भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए। और जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता।
Madhya Pradesh में राज्यपाल द्वारा कमलनाथ सरकार को बहुमत साबित करने का निर्देश देने के बाद प्रदेश में आज दिन भर राजनीतिक गतिविधियाँ तेज रहेंगी। दिल्ली के पास गुरुग्राम में ठहरे भाजपा और जयपुर में रह रहे Congress विधायक आज Bhopal आ सकते हैं। वहीं बंगलुरु से भी Congress के बागी विधायकों के आज यहाँ आने की संभावना है। वैसे विधानसभा का मौजूदा गणित कमलनाथ सरकार के पक्ष में नजर नहीं आता। 228 सदस्यीय विधानसभा में अब तक Congress के पास 114 विधायक थे और वह चार निर्दलीय, बसपा के दो और सपा के एक विधायक के समर्थन से सरकार चला रही थी। 22 विधायकों के इस्तीफे से Congress के विधायकों की संख्या घटकर बानवे रह गई है, जबकि भाजपा के पास 107 विधायक है। इसलिए अब सबकी निगाहें कल होने वाले बहुमत परीक्षण और विधानसभा अध्यक्ष के रुख पर टिकी हैं। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, Bhopal.
Indore सहित रतलाम रेल मंडल के सभी रेलवे स्टेशनों पर कल से कोरोना वायरस से बचाव के लिए अभियान शुरू किया गया। इसके तहत स्टेशनों पर सैनिटाइजर से सफ़ाई की गई। कोरोना वायरस से बचाव के लिए रेलवे स्टेशन पर लगातार उद्घोषणा भी करवाई जा रही है। रेलवे ने Indore में पिचहत्तर बिस्तरों का एक अस्पताल भी कोरोना संक्रमित रोगियों के उपचार के लिए तैयार किया है। वहीं Indore ज़िले में भी स्वास्थ्य विभाग ने कोरोना वायरस के बचाव के लिए विशेष इंतज़ाम किए हैं। जिला चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर प्रवीण जाड़िया ने बताया,
Indore जिले ने कोरोना वायरस के लिए संपूर्ण तैयारी कर रखी है। Indore अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा होने के कारण सप्ताह में तीन दिन दुबई से जो डायरेक्ट फ्लाइट आती है उसमें सभी यात्रियों की स्क्रीनिंग की जाती है। एहतियातन आइसोलेशन के लिए हमने जो वार्ड बनाए हैं वो इस तरह से हैं। पीसीसीटी में छः वार्ड, एमवाईएच में छः बिस्तर, महू के आर्मी अस्पताल में पाँच बिस्तर, इसके अलावा Indore चेस्ट सेंटर में करीब अट्ठाईस बिस्तर हमने लगा रखे हैं। इसके अलावा जो हमारा एक क्षेत्रीय प्रशिक्षण छात्रावास है वहाँ पर भी हमने साठ बिस्तरों का एक अस्पताल तैयार कर रखा है और किसी भी स्थिति से निपटने के लिए हम लोग पूरी तरह से तैयार हैं।
उधर खंडवा के ओंकारेश्वर में भी आने वाले श्रद्धालुओं पर कड़ी नज़र रखी जा रही है। पुनासा एसडीएम डॉक्टर ममता खेड़े ने बताया कि लोगों में कोरोना वायरस को लेकर जागरूक किया जा रहा है।
सभी होटल संचालक, धर्मशाला और जो यात्री निवास के संचालक हैं उनको बुला के जागरूकता की दृष्टि से एक सूचना दे दी गई है कि वे हाइजीन मेंटेन करें, हैंड वॉश का यूज करें, मास्क पहने और यदि उनके पास ऐसा कोई व्यक्ति आता है जो बीमार है या जैसे बाहर से आए हैं ऐसे लोग, तो उनकी सूचना जरूर हमको दें ताकि हम लोग उनको अपनी निगरानी में रख सकें।
वहीं निवाड़ी ज़िले के ओरछा आने वाले पर्यटकों की भी स्क्रीनिंग की जा रही है। Block medical officer doctor Vinod Vajpayee ने बताया कि किसी भी संदिग्ध को आइसोलेशन वार्ड में रखा जाएगा।
ठीक ना। फिर भी सावधानी के तौर पे जैसे ओरछा है तो ओरछा में पर्यटक बहुत आते हैं तो उनकी हम नियमित स्क्रीनिंग करा रहे हैं। दो डॉक्टर्स की ड्यूटी वहाँ लगाई हुई है। छः बेड का वहाँ एक आइसोलेशन वार्ड बनाया हुआ है। तो वहाँ जो होटल से हम लोग को सूचना आ जाती है, उनको देखते हैं। अगर किसी को सस्पेक्टेड लगता है तो आइसोलेशन रखते, नहीं होता उनको ओके दे देते, वो चले जाते।
हरदा, नरसिंहपुर, Gwalior, मुरैना, सागर, बैतूल सहित सभी जिलों में कोरोना वायरस को लेकर लोगों को सावधानी बरतने के लिए जागरूक किया जा रहा है। अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का।
ये समाचार आप Akashwani भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIRNews Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर या AIRNews ऐप पर भी ये समाचार सुन सकते हैं।
आज विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस है। ये दिवस हर वर्ष 15 मार्च को उपभोक्ताओं के अधिकार और आवश्यकताओं के प्रति विश्व में जागरूकता फैलाने के लिए मनाया जाता है। इसका उद्देश्य उपभोक्ताओं के अधिकारों का सम्मान करना और बाजार में उनके शोषण को रोकना है। इस वर्ष का विषय है सदैव सजग उपभोक्ता। इस अवसर पर हर वर्ष राज्य में भी विभिन्न जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। हालाँकि कोरोना वायरस के संक्रमण को देखते हुए Bhopal में आयोजित किए जाने वाला राज्य स्तरीय पुरस्कार समारोह और संगोष्ठी को स्थगित कर दिया गया है। उधर शिवपुरी में भी जिला स्तरीय कार्यक्रम स्थगित कर दिया गया है। हालाँकि मंडला, आगरमालवा और सिवनी में उपभोक्ता संरक्षण दिवस पर कार्यक्रम आयोजित किए जाएँगे। प्रदेश के तेरह जिलों के 4022 गांवों में पंद्रह समूह नल जल योजनाओं के माध्यम से ग्रामीणों को घरेलू नल जल कनेक्शन दिए जाएँगे। लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी विभाग ने इसके लिए सात हजार आठ सौ पचपन करोड़ की कार्य योजना तैयार की है, जिसका क्रियान्वयन राज्य जल निगम द्वारा किया जाएगा। योजना के अनुसार बैतूल, छतरपुर, धार, खरगोन, Jabalpur, डिंडोरी और मंडला जिले के 1925 गांवों में 11 समूह नल जल योजनाएँ लागू की जाएँगी। नाबार्ड सहायतित इन योजनाओं पर 2990 करोड़ पैंसठ लाख रुपए व्यय किए जाएँगे। हमारी विशेष श्रृंखला अच्छी खबर के छत्तीसवें अंक में आज सुनिए हरदा जिले के प्रोजेक्ट कवच की कहानी, जिसमें दुष्कर्म और छेड़छाड़ जैसी घटनाओं से बचने के लिए लड़कियों को आत्मरक्षा के उपाय सिखाए जा रहे हैं। इसकी तारीफ प्रधानमंत्री NarendraModi भी कर चुके हैं। अच्छी खबर का प्रसारण हर रविवार को प्रादेशिक समाचारों के साथ किया जाता है।
कराटे गर्ल के नाम से मशहूर हरदा जिले की मना मंडलेकर मंचलों की फवतियों से परेशान लड़कियों के लिए नजीर बन गई हैं। मना बेटियों के साथ दुष्कर्म और छेड़छाड़ की घटनाएँ रोकने के लिए प्रोजेक्ट कवच चला रही हैं। सामाजिक संस्था तिनका के सहयोग से चलने वाले इस प्रोजेक्ट में अब तक तेईस हजार सात सौ नब्बे बेटियों को आत्मरक्षा का प्रशिक्षण दिया जा चुका है।
और हमारा जो विज़न है तिनका का वो हरदा ज़िले में वुमेन वायलेंस कम हो और ज़्यादा से ज़्यादा लड़कियाँ सेल्फ डिफेंस सीखें और हरदा ज़िला जो है वो गर्ल्स स्पोर्ट्स के नाम से जाने जाए कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा स्पोर्ट्स फाइटर्स हैं।
प्रधानमंत्री NarendraModi भी मना की इस कोशिश की तारीफ कर चुके हैं। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर उन्होंने ट्वीट कर मना की तारीफ की थी।
मैं एक छोटे से जगह से उन्होंने मेरी स्टोरी वहाँ तक उन तक पहुँची, इसके लिए मैं बहुत ही थैंक यू बोलना चाहती हूँ उनको।
मना के सहयोगी रितेश तिवारी बताते हैं कि वे अभी 45 जगहों पर 6000 बच्चों के साथ काम कर रहे हैं। इसे और बढ़ाने की कोशिश की जा रही है।
अभी हम 45 स्थानों पर काम कर रहे हैं हरदा जिले में और हम कोशिश कर रहे हैं कि पूरे जिला हम कवर कर पाएं। रोजाना हम 6000 बच्चों के संग काम कर रहे हैं और मना का ड्रीम यही है कि कैसे भी करके जो तकलीफें उसने देखी हैं अपनी विद्यार्थी जीवन में वो कोई और ना देखे।
छेड़छाड़ से परेशान होकर घरों में कैद हो जाने वाली लड़कियों के सामने मना ने मिसाल पेश की है।
जिसने न सिर्फ मुसीबतों का मुकाबला किया बल्कि दूसरी लड़कियों को भी मजबूत करने का बीड़ा उठाया। हरदा से लोकेश कुमार गौर के साथ समाचार कक्ष से मैं राशिद अहमद खान।
अब कुछ समाचार संक्षेप में। अशोकनगर ज़िले के सभी शासकीय विभागों के अपीली अधिकारियों को सूचना का अधिकार संबंधी प्रशिक्षण आज आयोजित किया गया है। कटनी में कल मध्यस्थता जागरूकता शिविर आयोजित किया गया। अनूपपुर ज़िले में बारिश और ओलावृष्टि से फ़सलों को हुए नुकसान का सर्वे शुरू हो गया है। राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा नियुक्त नगरीय निकाय एवं पंचायतों के चुनाव के लिए फोटोयुक्त मतदाता सूची के प्रेक्षक आज शिवपुरी पहुँचेंगे। डिंडोरी और धार सहित कई जिलों में कल रंगपंचमी का पर्व हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ के अंतर्गत एनजीओ की जिला स्तरीय कार्यशाला कल मुरैना में संपन्न हुई। रतलाम से होकर गुजरने वाली नौ ट्रेनों में अतिरिक्त कोच की व्यवस्था की गई है। सतना ज़िले के मैहर में कल जन शिकायत निवारण शिविर का आयोजन किया गया। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। राज्यपाल लालजी टंडन ने मुख्यमंत्री कमलनाथ को कल विधानसभा में बहुमत साबित करने को कहा। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस आज कोरोना वायरस के संक्रमण को देखते हुए कई जगह कार्यक्रम स्थगित। राज्य के चार हज़ार से अधिक गाँवों में पंद्रह समूह नल जल योजना से पहुंचेगा पेयजल। और हमारी विशेष श्रृंखला अच्छी खबर में आज आपने सुनी हरदा ज़िले में लड़कियों के लिए चलाए जा रहे प्रोजेक्ट कवच पर खास रिपोर्ट। इस बुलेटिन में इतना ही। आकाशवाणी भोपाल से अगला प्रादेशिक समाचार बुलेटिन सुनिए दोपहर दो बजकर तीस मिनट पर। नमस्कार।